Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें अपने WordPress Website की यहाँ पे स्पीड को कैसे चेक करना है। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको आज तीन टूल बताऊंगा। आपको गाइस इन तीन टूलों में अपनी website की performance को चेक करना है। गाइस हमें अपने website की स्पीड को भी चेक करना होता है। सपोज that guys अगर आपका आर्टिकल गूगल में कहीं पर रैंक कर रहा है और वहाँ पे कोई उस पर क्लिक करेगा और क्लिक करने के बाद गाइज अगर आपकी website ओपन नहीं होती है तो वहाँ से गाइज विजिटर क्या करेंगे कि वापस हो जाएंगे, क्योंकि आपकी website गाइज ओपन होगी नहीं, क्योंकि हमारी website की स्पीड एंड performance गाइज यहाँ पे ठीक नहीं है। तो गाइज हमें क्या करना है कि अपनी website को भी गाइज हमें यहाँ पे ठीक करना होता है, जो भी उसका यहाँ पे स्पीड होता है यानी कि गाइज performance होता है। तो इस वीडियो में गाइज मैं आपको यहाँ पे थ्री टूल बताऊंगा। इन तीन टूलों में गाइज आपको अपनी website के गाइज यहाँ पर स्पीड को चेक करना है। तो गाइज अगर आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आती है तो आपको वीडियो लाइक एंड यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो सबसे पहले गाइज आपको क्या करना है कि यहाँ पे गाइज गूगल में आना है एंड गूगल में आने के बाद गाइज आपको यहाँ पे सर्च करना है Pagespeedinsight. गाइज ये यहाँ पे गूगल का ही टूल है। आप यहाँ पे अपनी website की performance को चेक कर सकते हैं एंड यहाँ पे आप ये भी चेक कर सकते हैं कि मेरी website के यहाँ पे performance क्यों ख़राब हुई है, यानी कि आपकी website में इमेजेस हाई क्वालिटी के हैं, यानी कि आपकी website में क्या-क्या प्रॉब्लम है गाइज, वो सारे चीज़ें आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो गाइज सबसे पहले आपको आना है पेज स्पीड इनसाइट पे एंड गाइज आपको यहाँ पे यूआरएल को डाल देना है एंड यूआरएल डालने के बाद गाइज यहाँ पे आपको एनालाइज लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। तो गाइज आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है एंड क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे मोबाइल डिवाइस एंड डेस्कटॉप में दोनों डिवाइस में गाइज आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि आपकी website के यहाँ पे स्पीड क्या है। तो गाइज हमें यहाँ पे अपनी WordPress Website को स्पीड एंड performance भी ठीक करना होता है। जैसे गाइज मैंने अभी आपको बताया कि अगर गूगल में कहीं भी आपका कोई आर्टिकल रैंक कर रहा है और वहाँ पे अगर कोई भी विजिटर क्लिक करता है और आपकी website गाइज ओपन नहीं होती है, क्योंकि आपकी website की स्पीड ठीक नहीं होगी तो ओपन कहाँ से होगा। तो गाइज वहाँ से क्या करेगा, विजिटर वापस हो जाएगा और वहाँ से दूसरा कीवर्ड पे क्लिक करेगा और दूसरे की website पे चले जाएगा। तो गाइज यहाँ पे ये भी मैटर करता है। तो हमें अपनी website की स्पीड भी गाइज यहाँ पे ठीक करना है। तो गाइज जैसा आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे digital UK07 and guys इस website का यहाँ पे performance कितना है, 93%। और गाइज ये चीज़ें क्यों मायने रखता है, क्योंकि अगर आप अपनी website में हाई क्वालिटी के इमेजेस लगाओगे या यहाँ पे टेम्पलेट को डाउनलोड करोगे, यहाँ पे हैवी वाले थीम को यूज़ करोगे तो आपकी website की performance गाइज यहाँ पे गिर जाएगी। तो हमें ये सब चीज़ें नहीं करनी है। अब मैं यहाँ पे मोबाइल में देख लेता हूँ तो मोबाइल में गाइज यहाँ पे 63% है, जबकि गाइज अभी मैंने यहाँ पे मोबाइल में अपनी website को कस्टमाइज़ नहीं किया हुआ। अभी यहाँ पे और भी अच्छा performance हो सकता है, क्योंकि गाइज अभी मैंने अपनी website को कंप्लीट नहीं किया हुआ है। तो हमें अपनी website की स्पीड को भी यहाँ पे गाइज सही करना है। तो गाइज जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारी website की जो यहाँ पे कंडीशन है वो यहाँ पे क्यों ख़राब हुई है, स्पीड क्यों हमारी सही नहीं है। तो गाइज आपको नीचे स्क्रॉल करना है एंड गाइज यहाँ पे सारे चीज़ें आपको दिखाई दे रहा है। तो गाइज हमें यहाँ पे अपनी website में इमेज को भी यहाँ पे ध्यान में रखना होगा, इमेज का जो फॉर्मेट होता है वो भी गाइज हमें यहाँ पे ध्यान में रखना होगा। तो ये सारे प्रॉब्लम गाइज आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं।
इन प्रॉब्लम को गाइज हमें यहाँ पे एक एक करके ठीक करना होगा। अब गाइज बात आती है कि हमें कैसे ठीक करना है, तो गाइज इसके लिए भी एक नई वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि गाइज यहाँ पे इसके पीछे वीडियो काफ़ी लॉन्ग बन जाएगी। तो हमें यहाँ पे अभी चेक करना है कि हमारी वेबसाइट में यहाँ पे क्या-क्या प्रॉब्लम है, क्या-क्या चीज़ें गाइज हमें यहाँ पे ठीक करना है। अब गाइज हम बात करते हैं यहाँ पे सेकंड टूल की। तो गाइज यहाँ पे सेकंड टूल आता है GTmatrix। तो गाइज आपको गूगल में जाकर सर्च करना है GTmatrix। GTmatrix search करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे फर्स्ट वाली वेबसाइट आ जाती है GTmatrix की। इस पर गाइज आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है एंड यहाँ पे टेक्स्ट your site पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइज ये हमारी वेबसाइट को एनालाइज करेगा एंड हमारी वेबसाइट में जो भी प्रॉब्लम है जिससे हमारी वेबसाइट का यहाँ पे लो टाइम बढ़ रहा है वो गाइज आपको यहाँ पे एनालाइज करके आपको बता देगा कि आपके वेबसाइट में क्या-क्या प्रॉब्लम है। तो ऐसे करके कि गाइज हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये भी बता देगा कि आपकी वेबसाइट में जितने भी इमेजेस हैं, हाई क्वालिटी के इमेज कौन से हैं जिनका यहाँ पे साइज सबसे ज़्यादा है, वो भी गाइज आपको यहाँ पे बता देता है। तो आपको कोशिश करना कि अपनी वेबसाइट में गाइज यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे जो साइज़ होता है वो यहाँ पे गाइज केबी में होना चाहिए। तो गाइज आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मेरी वेबसाइट की परफॉर्मेंस कितना 64%। एंड गाइज यहाँ पे गाइज आपको दिखा दे रहा है कि वेबसाइट यहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम है। 2.7 सेकंड में गाइज मेरी वेबसाइट यहाँ पे ओपन होती है। तो गाइज हमें यहाँ पे आपको दिखा दे रहा है कि हाई क्या है, तो यहाँ पे गाइज आप क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद गाइज ये जितने भी इमेजेस आपको दिखाई दे रहे हैं इन इमेज को गाइज मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, साइज कम करना पड़ेगा और हमें यहाँ पे सारे इमेजेस दिखाई दे रहे हैं। तो इन इमेज को गाइज हमें क्या करना है कि कस्टमाइज करना है एंड उसके बाद यहाँ पे साइज कम करके अपनी वेबसाइट में डाल देना है। और जैसे हम डालेंगे तो हमारी वेबसाइट के गाइज यहाँ पे परफॉर्मेंस और अच्छा हो जाएगा। अभी जैसे यहाँ पे 64% है तो गाइज यहाँ पे 84 या 90 ऐसे करके हो जाएगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपको इस पे भी क्लिक करना है और यहाँ पे गाइज आपको दिखाई ब्लॉकिंग, इसको भी गाइज हमें यहाँ पे ठीक करना होगा। इसके लिए गाइज यहाँ पे प्लगइन है, ऑटो ऑप्टिमाइज करके प्लगइन है, उस प्लगइन से गाइज हम यहाँ पे इनको यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। जैसे गाइज यहाँ पे सीडीएन आ गया एंड इस पर क्लिक करूंगा तो ये सारे चीज़ें गाइज आप प्लगइन से भी ब्लॉक कर सकते हैं। तो प्लगइन का नाम मैंने आपको बता दिया है, वर्डप्रेस प्लगइन है, ऑटो ऑप्टिमाइज करके है। उसको आप अगर अपनी WordPress website में इंस्टॉल करोगे, एक्टिवेट करोगे तो गाइज आपका यहाँ पे WordPress website की स्पीड भी हमारी परफॉर्मेंस अच्छी हो जाती है। उसके बाद गाइज यहाँ पे लास्ट टूल आता है, गाइज आपको यहाँ पे सर्च करना है Tools.pindom करके, ठीक है। Tools.pindom यहाँ पे आपको सर्च करना है गूगल में जाके, ठीक है। ये आ गया यहाँ पे Tools.pindom, तो हमें यहाँ पे इस पर क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे फर्स्ट वाली वेबसाइट आ जाती है। इस पे गाइज हमें यहाँ पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है और यहाँ पे गाइज आपको एशिया करना है एंड यहाँ पे स्टार्ट टेस्ट आपको कर देना है। अब ये करने के बाद गाइज आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है और वेट करने के बाद ये आपकी वेबसाइट का परफॉर्मेंस एंड स्पीड का यहाँ पे बता देगा कि हमारे वेबसाइट का यहाँ पे स्पीड कितना है। तो ये सारे चीज़ें गाइज हमें यहाँ पे चेक करना है।
अब गाइज आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारी वेबसाइट में क्या क्या प्रॉब्लम है, कितनी स्पीड है, ये सारे चीज़ें गाइज आपको इन टूलों की हेल्प से मिल जाता है। तो गाइज आपको चेक करना है अपनी वेबसाइट की performance एंड स्पीड। तो फर्स्ट टूल मैंने आपको गाइज आपको बताया कि Pagespeedinsight, and second tool आपको मैंने बताया GTmatrix, and third tool guys आपको यहाँ पे आ जाता है Tools.pindom डॉट कॉम। तो इन तीनों टूलों की हेल्प से गाइज आपको अपनी वेबसाइट की performance को ठीक करना है। तो ये सारी चीज़ें गाइज आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं कि हमारी वेबसाइट की यहाँ पे जो स्पीड है वो किससे यहाँ पे हाई हो रहा है। तो ये सारे प्रॉब्लम गाइज आपके सामने है, इनको गाइज आप ठीक कर सकते हैं। ये ज़्यादा बड़ी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे गाइज यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि हाई क्वालिटी की इमेजेस हैं, इनको गाइज आपको ठीक करना है। तो जो भी चीज़ें आपकी वेबसाइट में हैं गाइज वो आपको ठीक करना है। मैंने आपको बता दिया कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि हमारी वेबसाइट में अगर performance ठीक नहीं है तो हमारी वेबसाइट गाइज यहाँ पर रैंक नहीं होती है। सपोज दैट गाइज मैंने अभी आपको बताया कि अगर हमारी वेबसाइट गूगल में जाकर कोई भी कोई कीवर्ड सर्च करता है और वहाँ पर हमारी वेबसाइट आती है और उस पर अगर कोई क्लिक करेगा हमारी वेबसाइट ओपन नहीं होगी, तो गाइज विजिटर क्या करेगा, वहाँ से पलट जाएगा और किसी की वेबसाइट में चले जाएगा। तो क्या होगा, गूगल की नज़रों में गाइज हम वहाँ पे गिर जाते हैं, हमारी वेबसाइट गाइज वहाँ पे रैंक नहीं होगी, हमारे आर्टिकल गाइज और पीछे चलते रहेगा। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान देना है। आप अपनी वेबसाइट को तो बनाते हैं लेकिन performance एंड स्पीड पर भी गाइज हमें ध्यान देना है। सबसे बड़ा कारण गाइज यहाँ पे हमारी वेबसाइट की स्पीड ख़राब होने का क्या है कि हम यहाँ पे बड़े-बड़े थीम एंड बड़े-बड़े टेम्पलेट को डाउनलोड कर देते हैं और वीडियो एंड वहाँ पे हाई क्वालिटी के इमेजेस जैसे छः एम बी, सात एम बी, दस एम बी हम अपनी वेबसाइट में इमेज को क्या करते हैं, अपलोड करते हैं। वो गाइज आपको नहीं करना है। आपको अपने वेबसाइट में फ़ोटो की साइज़ आपको गाइज यहाँ पे केबी में रखना है, उससे ऊपर गाइज आपको नहीं करना है। तब जाके गाइज हमारी वेबसाइट की performance एंड स्पीड यहाँ पे ठीक हो सकती है। सो गाइज आई होप कि आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि कैसे करके हमें अपनी WordPress website की स्पीड को चेक करना है एंड यहाँ पे कौन-कौन से टूल हैं जिनसे गाइज हम अपनी वेबसाइट की performance को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। सो गाइज अगर आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आए तो आपको वीडियो को लाइक कर देना है एंड साथ ही साथ गाइज आपको यहाँ पे हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। सो गाइज अगर आपको और भी कहीं कोई प्रॉब्लम आती है तो आप डायरेक्टली हमें इंस्टाग्राम में भी मैसेज कर सकते हैं। सो गाइज फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज आपको अपने ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।